कला शानन की मोश पापुलर शो बिग बॉस सीजन 14 में बतार फेवरिट कंटस्टेंट अब तक रूबीना दिलैक को आपने देखा रूबीना ने काफी जादा अपने हस्बिन के साथ इस शो में अबिनवकोडी के साथ strong bondage share की है लेकिन इसकी अलावा रूबीना को अपने हस्बिन के साथ जो आपने छगरे करते वे देखा और जिस तरह से सबसे जादा रुबिना दिलैक को इस शो में कभी हस्बिन के साथ छगड़े तो कभी हस्बिन के साथ रहस तो कभी जैस्मीन के साथ छगड़े को लेका चर्चा का विश्य बनते वे देखा गया है अब लोग रुबिना दिलाइक को बुरी तरह से फ्रोल कर रहे हैं जी हाँ लोगो का कहना है कि टी आरपी बटोरने के लिए सब कर रही है और फिक्स्ट विनर है रुबिना दिलाइक ये कहना है लोगो का और आपको ताना शाहेंगे रुबीना दिल्लाइक को लेकर कॉमेंट आ रहे हैं एक फिक्स्ट विनर हैं सिर्फ वेक्स संपरते चाहिए उन्हें इसलिए वो ऐसा कह रही है इतना ही नहीं रुबीना दिल्लाइक को लेकर लोगों का ये भी कहना है कि अलग हो जाओ अभिनाव ही संभाले हुए हैं ये कहना है यानि कि कहीं न कहीं अपने हस्बिन की वजह से बड़ी परिशानी में रूबिना दिलाइक और रूबिना दिलाइक को लेकर जो हैं सबसे जाबास जावाल किया जा रहा है अब तक रुबिना दिलाइक को फ्रैंस ने सपोर्ट किया लेकिन कुछ लोग अब कह रहे हैं इमोशनल कार्ड प्ले कर रही है रुबिना दिलाइक इस तरह की कॉमेंट्स आ रहे हैं रुबिना दिलाइक को लेकर We don't want their shoot but hope they shot it out Stay love forever रुबिना दिलाइक कह रहे हैं रुबिना की वजह से और फ्रैंस के लिए ही बुड़ी ख़बर है कि रुबिना अभी तक पूरी तरह से लोगों के दिलों में जगा नहीं बना पाई हैं और कह रहे हैं, कह रहे हैं लोग They both very egoistic, even if they try they will not be able to stick together Being in a bad relationship is worse than being alone ये कहना है रुबिना अभिनाब के रिष्टे को लेकर Next 9 ये जुन से कुप्टे की रिपोर्ट